आज मैं लेकर आई हूँ बटर पनीर मसाले की रेसिपी। जब हम होटल और रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो सबसे ज़्यादा ऑर्डर करते हैं बटर पनीर मसाला। और कई बार हम घर पर ट्राई भी करते हैं, लेकिन बना नहीं पाते हैं। आज मैं सेम रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मेरी तो भाई ये बहुत फेवरेट है, आपकी भी हो जाएगी। आपको और आपके परिवार को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और यदि आप चैनल पर नए हो तो इसे लाइक दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी या बुरी लगी, मैं उस पर आगे काम करूँगी। तो बटर पनीर मसाला बनाने के लिए हम यहाँ पर बटर लेंगे एक पैन में, गैस कर देते हैं और गैस का फ्लेम मध्यम पे रखेंगे। एक चम्मच मैं यहाँ पर बटर ले रही हूँ और इसको मेल्ट होने देंगे। बटर मेल्ट हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे पनीर। पनीर मैं यहाँ पर डेयरी वाली पनीर का इस्तेमाल कर रही हूँ। पनीर को हमने यहाँ पर ध्यान रखना है, बटर के साथ ही फ्राई करना है, ना कि तेल के साथ या फिर घी के साथ फ्राई करना है। इसका कलर हमने बिल्कुल भी डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा टॉस करके फ्राई करना है। एक दो बार इसी तरीके से कर दीजिएगा। यदि इसका कलर ज़्यादा डार्क हो जाएगा तो फिर ये हार्ड सा हो जाएगा। बटर पनीर बनाने के लिए एकदम सॉफ्ट होता है पनीर। तुरंत ही इसको निकाल लेते हैं। पनीर को फ्राई करने के बाद हम हल्का सा यहाँ पर गुनगुने दूध में इसको डाल देंगे या फिर पानी में, थोड़ा सा गुनगुना पानी में आप इसको डाल दीजिएगा, इससे पनीर सॉफ्ट बना रहेगा। पनीर को हमने अच्छे से बढ़िया सा फ्राई कर लिया है। पनीर को इसी तरीके से हमने फ्राई करना है, ये बिल्कुल भी डार्क ब्राउन नहीं हो रखा है। और गैस पर फिर से ले लेते हैं एक पैन और एक चम्मच तेल और एक टुकड़ा मैंने यहाँ पर फिर से बटर का ले आए। तेल और बटर गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच मैं यहाँ पर ले रही हूँ जीरा साबुत वाला और कुछ खड़े मसाले भी, दो बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का और कुछ काली मिर्च और कुछ लौंग। हम यहाँ पर ग्रेवी बना रहे हैं। जीरा हल्का सा ब्राउन हो गया है और इसी के साथ हम दो तेज़ पत्ते भी ऐसे तोड़ के डाल देते हैं। जीरे के साथ यहाँ पर खड़े मसाले भी हल्के से फ्राई होंगे, बल हमने बिल्कुल इनको डार्क ब्राउन नहीं करना है। मसाले अच्छे से फ्राई हो गए, इसमें डाल देते हैं लहसुन। मैंने यहाँ पर पूरी एक गांठ लहसुन ली है, इसको छील लिया था, साबुत ही ऐड की है मैंने। दो बड़ी साइज़ की प्याज भी, इनको भी मैंने रफली कट कर रखा है। इनको बढ़िया सा हम फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हम मध्यम पे रखेंगे। प्याज लहसुन को हम बढ़िया सा भूनेंगे। प्याज में हल्का सा पिंक कलर भी आ गया है। अब मैं यहाँ पर दो टमाटर भी ले रही हूँ, इनको भी हमने रफली कट कर रखा है।
दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, एक ग्रेवी बढ़ाने में हेल्प भी करेंगे। और टमाटर के साथ साथ मैं यहाँ पर काजू भी ले रही हूँ, साबुत ही ले रही हूँ। दस से बारह मैं काजू ले रही हूँ, चाहे तो यहाँ पर हम मेलन सीड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये भी सॉफ्ट हो जाएँगे, ग्रेवी बढ़ाने में भी हेल्प करेंगे और ये फ्लेवर भी बढ़ाएगा। में से किसी भी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर कलर भी देगा बहुत अच्छा। बीट रूट का इस्तेमाल कर रही हूँ, एक छोटा टुकड़ा। नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार या फिर कम ही इस्तेमाल कीजिएगा, बाद में भी कम डाल सकते हैं, कम ज़्यादा हम कर सकते हैं। थोड़ा सा चीनी ताकि स्वाद बैलेंस रहे। दो हरी मिर्च ऐसे तोड़ के डाल देते हैं। जितने भी हमने यहाँ पर ग्रेवी बढ़ाने के लिए या ग्रेवी को स्वाद देने के लिए जितने भी मसाले इस्तेमाल किए ना, बढ़िया से भून लेंगे। उसके बाद यहाँ पर कवर करके रखेंगे। दो से तीन मिनट के लिए अब मसाले बढ़िया से भुन जाएँगे और सॉफ्ट भी हो जाएँगे। तो दो तीन मिनट हो गए, हम इसका कवर हटा लेते हैं। बनाने के लिए हमने जितने भी मसाले यहाँ पर इस्तेमाल किए थे सारे यहाँ पर टमाटर भी अच्छे से यहाँ पर मैश हो रहे हैं, सारे मसाले भुन भी गए और सॉफ्ट भी हो गए। निकाल लेते हैं एक थाली और प्लेट पे और जब ये बिल्कुल पूरी तरीके से ठंडे हो जाएँगे फिर हम यहाँ पर ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसको ग्राइंड करेंगे। बस बिना पानी की सहायता से हम इसको ग्राइंड करेंगे। सारे मसाले ऑलरेडी यहाँ पर सॉफ्ट है, पानी की मात्रा इसमें भरपूर है। टमाटर है, प्याज है, मसालों की बढ़िया सी प्योरी बन गई है। इसको निकाल लेते हैं एक डोंगे में। ग्राइंडिंग जार में अभी काफ़ी मसाले लगे हैं तो इसको हम बाद में पानी डाल के ग्रेवी के साथ मिला लेंगे। ग्रेवी का कलर तो देखते ही बन रहा है, स्मूथली भी पिसी है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो गैस पे मैं यहाँ पर कढ़ाई ले रही हूँ, ये थोड़ी सी हैवी तले की कढ़ाई है। गैस ऑन कर देते हैं और एक से डेढ़ चम्मच के बराबर सिंपल सा vegetable तेल करेंगे गरम। तेल जैसे गर्म हो जाएगा तो गैस का फ्लेम बिल्कुल या तो जीरो पे कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो धनिया पाउडर और यहाँ पर shahi paneer मसाला या फिर बटर पनीर मसाला जो भी आपके पास है उसको मिला लीजिएगा। थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। मसाले हमारे बिल्कुल भी यहाँ पर जलने नहीं चाहिए, तुरंत ही इसमें डाल देते हैं ग्रेवी। और इसको बढ़िया से सारे मसाले जो भी हमने ऐड किए हैं सारे मसाले यहाँ पर सूखे वाले भी लिक्विड वाले भी बढ़िया से मिलने चाहिए। तो मसालों को अब हम यहाँ पर बढ़िया से भून लेंगे। लगातार यहाँ पर बीच बीच में चलाते रहेगा और हम थोड़ी देर के लिए इसको ढक्कन भी लगाएँगे। मसाले भून रहे हैं और छींटे भी बाहर आ रहे हैं। एक दो मिनट जब तक यहाँ पर ग्रेवी बढ़िया से पकती है तब तक यहाँ पर गैस भी गंदी नहीं होगी और मसाले भी बढ़िया से भुनेंगे। बस एक दो मिनट बाद हम इसका कवर हटा लेते हैं। ग्रेवी बढ़िया से पक भी गई है, सारे मसाले यहाँ पर बढ़िया से मिल गए हैं। दो चम्मच के बराबर मैं घर की मलाई ले रही हूँ, नॉर्मल मलाई को हम बढ़िया से फेंट लेंगे और फेंटने के बाद ही डालेंगे। अब मिला लेते हैं यहाँ पर ग्रेवी के साथ, इससे ग्रेवी में रिच लुक भी आएगा और इसका फ्लेवर भी बढ़ेगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ी सी एक चम्मच के बराबर कसूरी मेथी मैंने हल्के से तवे पर इसको भून लिया था और इसको क्रश करके डाल देते हैं। अब ऑलरेडी यहाँ पर बन चुकी है सारे फ्लेवर के साथ। मिला लेते हैं ऊपर से paneer. paneer को हमने यहाँ पर फ्राई करने के बाद थोड़े से गुनगुने दूध में मैंने डाल दिया था तो ये एक्स्ट्रा सॉफ्ट बनी है।
अब ग्रेवी का बहुत ही अच्छा रिच लुक भी लग रहा है और क्रीमी भी लग रही है। लग रहा है ना मार्केट जैसे बटर पनीर मसाला घर पर बन के तैयार हो जाता है, लेकिन अभी हम इसको पकने देंगे। मसालों को जब जितना भी फ्लेवर है सारे यहाँ पर paneer के साथ अच्छे से मिल जाएगा और paneer के साथ रच बस जाएगा। तब तक हमने इसको दो से तीन मिनट तक ढक्कन लगा लेना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल मध्यम पे कर देना है। दो तीन मिनट छोड़ देंगे। दो तीन मिनट बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे। परफेक्ट बटर पनीर बनके तैयार है। ऊपर से हरा धनिया डाल देते हैं और इसकी ग्रेवी इतनी थिक रखनी है, इससे ज़्यादा ना तो लिक्विड चाहिए ना तो इससे ज़्यादा थिक होनी चाहिए। परफेक्ट ग्रेवी के साथ paneer बटर मसाला बन के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे सर्व कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसको नान के साथ सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हो इसका रिच लुक बहुत ही अच्छा, खाने में इसका तो कोई जवाब ही नहीं, बहुत ही फ्लेवरफुल बनी है। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.